नमस्कार भागे चक्र में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ प्रवीण मिस्त्र और हमारे साथ है पंडित शैलेंद्र पांडे जी पंडी जी आपका भागे चक्र में बहुत बहुत स्वागत है नमस्कार, आज हम पंडिक जी से जानेंगे, ब्रहस्पती ग्रह का महिलाओं के जीवन में क्या महत्यो होता है, वैवाहिक जीवन में कैसे ब्रहस्पती महत्यपूर्ण रोल अदा करता है, यदि वैवाहिक जीवन में परेशानी हो, तो कैसे आप ब्रहस्पती का उपाय करके अपने जीवन को खुशाल बना सकते हैं साथ ही आपका राशी फल जानेंगे लखी नंबर के हिसाब से आपका लख जानेंगे तो पंडी जी कारकरम को शुरू करें जी तो सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की आज के पंचांग में क्या है खास कौन सी राशी और पंडी जी आज राहुकाल का समय कितने वज़े से कितने वज़े तक रहेगा जी दिनांक 21 दिसंबर 2030 दिन ब्रिहस्पतिवार तिथी है मार्ग शीर्ष शुक्ल पक्ष की नवमी तिथी प्राता काल 9 बच के 37 मिनट तक नक्षत्र है रेवती नक्षत्र रात के 10 बच के 9 मिनट तक चंद्रमा मीन राशी में संचरण कर रहे हैं रात 10 बच के 9 मिनट तक राहुकाल का समय दोपहर 1 बच के 30 मिनट से लगभग 3 बजे तक जिसमें कोई भी नया और शुबकार्य नहीं करेंगे दक्षड दिशा की तरफ आज यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासी पीली सरसों खाकर और भगवान का समर्ण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे आज हम बात कर रहे हैं महिलाओं के विवाह में पंडी जी प्रहस्पती ग्रह का निभाता है जैसा कि प्रविन आपने कहां कि ब्रहस्पती 100 अशप है सबसे ज्यादा शुबग्रा है पुरुषों के विवाह में भी इसकी भूमिका होती है, लेकिन महिलाओं के जीवन का जो केंडर बिंदु है वो होता है दरसल ब्रिहसपती अब महिलाओं के विवाह से ब्रिहस्पती का क्या संबंद है देखिए महिला के व्यत्तित्व और विवाह के लिए ब्रिहस्पती सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण गरह है किसी महिला का व्यत्तित्व कैसा होगा उसकी personality परिवार को ले करके चलने की आदत परिवार को जोडने की आदत और उनका विवाह कब होगा कैसा होगा ये बात ब्रिहस्पती बताता है ब्रिहस्पती महिलाओं के स्वास्थे पर और उनके संतान पर भी असर डालता है ब्रिहस्पती महिलाओं के विवाह स्वास्थे और संतान पर सीधा असर डाल देता है महिलाओं का ब्रिहस्पती अगर अच्छा है तो उन्हें एक कुशल ग्रिहिरी बनाता है हम यह नहीं कहते कि अच्छे ब्रिहस्पती वाली महिलाएं वर्किंग नहीं होती हैं लेकिन अगर महिला का ब्रिहस्पती अच्छा है तो वो जितना अच्छा करियर बनाएंगी उतना ही अच्छा अपना परिवार भी बनाएंगी परिवार को साथ में ले करके चलेंगी ब्रिहस्पती अच्छा है तो महिलाओं का करियर भी अच्छा हो जाता है और ग्रिहस्त जीवन भी अच्छा हो जाता है किसी महिला का ब्रिहस्पती अगर अच्छा है कुंडली में आपने देखा कि महिला की कुंडली में लगन में ब्रहस्पती बैठा है तो भाया लगन में ब्रहस्पती तो वैसे भी दिखबली है और ब्रहस्पती अगर अच्छा है तो महिला के अच्छे वैवाहिक जीवन की अच्छे सौभाग्य की अच्छे सफलता की गारंटी है ये पुरुष की कुंडली में विवा वाला फैक्टर कंट्रोल होता है शुक्र से और महिला की कुंडली में विवा वाला फैक्टर कंट्रोल होता है ब्रहस्पती से तो पुरुषों के लिए जितना महत्वपूर्ण शुक्र का मजबूत होना है महिलाओं के व्यक्तित्व के लिए उनके बेहतर जीवन के लिए उतना ही महत्वपूर्ण है कि उनका ब्रिहस्पती बेहतर हो पंडी जी राशियों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की मंगल की यह राशी है मेश राशी वालों के लिए आज के दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडी जीन के लिए शुबरंग आज कौन सा है मेश राशी आज आपका काम बढ़ा रहेगा ऐसे में अपने स्वास्ति का ध्यान बनाए रखिएगा यात्राओं में आज सावधानी रखना जरूरी है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर केले का दान कर दें तो दिन के मुश्किल बहुत हद तक हल हो जाएगी शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना पाएंगे वो शुबरंग आज के लिए होगा नीला अब बात ब्रश राशी की शुक्र की ये राशी है ब्रश राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडी जीन के लिए शुबरंग आज कौन सा है व्रिश राशी करियर में सफलता के योग दिख रहे हैं धन लाब के योग भी बन रहे हैं मानसिक चिंताएं आपकी समाप्त होंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बनाएंगे वो शुबरंग आज के लिए होगा आसमानी अब बात मिथुन राशी की बुद्ध की ये राशी है मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पड़िजीन के लिए शुबरंग आज कौन सा है मिथुन राशी मानसिक चिन्ताएं आज आपकी समाप्त होंगी कारिक्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी कोई रुका हुआ काम इस समय आपका बन जाएगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा आपका पीला जीम लोगों की कुंडली में यदि रहस पती कमजोर हो या खराब हो तो उस इस्थिती में क्या परियनाम होते है तो आपके पास सावधानी ही बचाव है अगर ब्रिहस्पती खराब हो गया इलर्ट हो जाएए किसी महिला की कुंडली में ब्रिहस्पती का खराब होना एक बहुत ही नकारात्मक बात है बड़ी निगेटिव बात है क्यूं? क्यूंकि बिना ब्रिहस्पती के महिलाओं का न तो विवाह होगा और अगर किसी तरह से हो गया तो वो चलेगा नहीं ना विवाह होगा ना विवाह चलेगा ब्रिहस्पती अगर कमजोड हो जाए तो विवाह में बहुत विलंब होता है बड़े विलंब के बाद शादी होती है बहुत प्रियास करने पर ही जीवन में सुख आ पाता है और अगर ब्रिहस्पती खराब हो गया तो विवाह में बिलंब तो होता ही है वैवाही जीवन में कश्ट भोगना पड़ता है क्यों ब्रिहस्पती जो है वो दैवी ये कृपा का प्लैनेट है डिवाइन प्लैनेट है और ब्रिहस्पती महिलाओं के पूरे जीवन का केंद् बिंदु है अगर किसी महिला का ब्रिहस्पती कब जोर है तो तब भी ठीक है उसे उपाए बगारा करके आप मजबूत कर सकते हैं लेकिन अगर ब्रिहस्पती खराब हो गया तो आपको बहुत सतर्क रहना होगा शादी करने में भी और शादी चलाने में भी क्योंकि इन दोनो ही मामलों में मुश्किलें बहुत ज्यादा होंगी अब अगर ब्रिहस्पती दूशित हो जाए ब्रिहस्पती दूशित सबसे ज्यादा होता है राहू से और अगर ब्रिहस्पती दूशित हो गया तो यह महिलाओं के चरित्र को कमजोर कर देता है यानि ब्रिहस्पती की ती निस्थितिया हो गई अगर कमजोर है तो उपाय करके बेहतर करके जिंदगी को बेहतर बना सकती है महिलाएं ब्रिहस्पती खराब है तो सावधानी रखकर सोच समझ कर जीवन में फूंक फूंक कर कदम रखके आप अपने ब्रिहस्पती से निपट सकती हैं लेकिन अगर आपका ब्रिहस्पती दूशित हो गया अलर्ट हो जाईए क्योंकि ये ब्रिहस्पती आपके चरित्र को निगेटिव करेगा और ऐसा ब्रिहस्पती जो दूशित है जो निगेटिव है वो महिलाओं के जीवन में आगे चल करके अपयश का बड़ा कारण बनता है वदनामी की बड़ी वजह बन सकता है अब बात करक राशी की चंदर्मा की ये राशी है करक राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पड़ी जी इनके लिए आज शुबरंग कौन सा है करक राशी मन की स्थिती आपकी बेहतर होती जाएगी करियर की समस्या आपकी हल होगी कोई शुब सूचना इस समय आपको प्राप्त हो सकती है खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा लाग अब बात सिंग राशी की शूरी की ये राशी है सिंग राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पड़ी जी इनके लिए आज शुबरंग कौन सा है सिंग राशी स्वास्ति का ध्यान आज बनाए रखिये बे बज़ा की चिंता हो सकती है और आज आपके महत्वपूर्ड काम रुख सकते हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर केले का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक हल हो जाएंगी शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बनाएंगे वो शुबरंग आज के लिए होगा क्रीम अब बात कन्य राशी की बुर्द की ये राशी है कन्य राशी वालों के लिए अज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंड़ी जी इन के लिए आज शुबरंग कौन सा है कन्याराशी करियर की समस्या आपकी हल होगी धन लाब के योग बन रहे हैं वाड़ी और स्वभाव का ध्यान रखे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना पाएंगे वो शुबरंग आज के लिए होगा हरा पड़ी जी आज हम चर्चा कर रहे हैं कि ब्रहस्पति कैसे महिलाओं के जीवन में योगदान करता है ब्रवाहिक जीवन को कैसे सुखत बनाता है पड़ी जी आज कल शादी में बड़ी देरी होती है और खासकर अगर लड़कियों की शादी में देरी होने लगए तो पूरा परिवाद टेंशन में आ जाता है तो अगर शादी में देरी हो रही है तो ब्रहस्पति को मजबूत बना करके कैसे सिग्र विवा के लिए उपायक किया जाना चाहिए देखिए प्रवीन जी अगर ब्रहस्पति कमजोर है कुंडली में और उसकी वजह से विवा में विलंब हो रहा है तो आप उसे मजबूत बनाने के उपायक कर सकते हैं लेकिन अगर ब्रहस्पति खराब है तब आपको इंतजार करना पड़ेगा बेहतर समय आने का कि जब बेहतर समय आए तब शादी की जाए तो जैसा प्रवीन जी ने कहा कि अगर किसी लड़की के विवा में विलंब हो रहा है तो पक्की तोर पे ब्रहस्पति इन्वाल्व होगा उसमें या तो वो कमजोर होगा या तो खराब होगा तो उसे बेहतर कैसे करें कि शादी जल्दी हो पहला काम रोड सवीरे सूर्य भगवान को हल्दी मिला करके जल अर्पित करेंगी दूसरा काम सुबह शाम दोनों समय एक सो आठ बार नमः शिवाय का जब करेंगी और एक सोने का या पीतल का चल्ला दाहिने हाथ की तरजनी उंगली में इंडेक्स फिंगर में ब्रिहस्पती वार को धारन करियेगा और सप्ता में एक बार किसी भी धार्मिक स्थान पर जा करके आप प्रार्थना करियेगा आप जिस भी धर्म की मानने वाली हैं जिस भी संपरदाई की मानने वाली हैं उसके धर्म स्थान पर जा करके इश्वर से प्राथना करियेगा निश्चित रूप से आपको लाब होगा अब अगर ब्रिहस्पती की वज़े से विवा में विलंब हो रहा है तो इसका सीधा समाधान ये नहीं है कि आप पीला पुखराज पहन लीजिए सोच समझकर पुखराज पहनिए मालिया सब्तम भाव में ही ब्रेस्पती बैठा हुआ है और विवा में विलम हो रहा है और आपने पुखराज पहन लिया तो शादी होना असंभव हो जाएगा इसलिए विवा नहीं हो रहा है तो सीधे पुखराज पहन लिया जाए ये कोई सलूशन नहीं है पीला पुखराज आप पहन सकती हैं लेकिन सोच समझके ठंडे दिमाग से निर्ड़े लीजिएगा तो आपके लिए बेहतर होगा हाँ कुछ इस्थितियों में जरूर पीला पुखराज पहन लेने से महिलाओं का विवाज जल्दी हो जाता है अब बात तुला राशी की शुक्र की ये राशी है तुला राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडित जीन के लिए आज शुबरंग कौन सा है तुलाराशी करियर में लाब के योग बन रहे हैं स्वास्थ का अपने ध्यान बनाए रखें काम का तनाव और दबाव अभी बना रहेगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बहुत बेहतर बनाएंगे वो शुबरंग आज के लिए होगा क्रीम अब बात ब्रिश्चिक राशी की मंगल की यह राशी है व्रिश्चिक राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडी जीन के लिए आज शुबरंग कौन सा है ब्रिश्चिक राशी धन लाब के योग बन रहे हैं किसी बड़ी समस्या से आपको मुक्ती मिलेगी करियर की तमाम समस्याएं आपकी हल होंगी किसी निरधन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वह शुबरंग आज के लिए होगा नारंगी अब बात धनु राशी की ब्रहस्पती की विए राशी है धनु राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडी जी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है धनु राशी मानसिक चिंताएं रह सकती हैं काम का बोज बढ़ा रहेगा वैवाहिक जीवन का ध्यान रखें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर केले का दान कर दें तो दिन की मुश्किले बहुत हद तक कम हो जाएंगी शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुब रंग आपके लिए होगा धानी पंडी जी अगर वैवाहिक जीवन में उठा पटक चल रही है वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं चल रहा है आज कल बड़ी जल्दी एगो प्रावलम शुरू हो जाती है शादियां लंबी नहीं चल पाती हैं दो साल शादी चलाना मुश्किल हो रहा है लोगों को तो अगर वैवाहिक जीवन में परिशानी है तो कैसे ब्रहस्पती को मजबूत करके अपने वैवाहिक जीवन को और अच्छा बनाया जा सकता है प्रवीन जी होता क्या है कि महिला का ब्रहस्पती गरबड है शादी उसकी सही दशा में हो तो गई लेकिन जब शादी हुई तो गरबड ब्रहस्पती की दशा मिल गई उसको अब पता चला कि वैवाहिक जीवन में वो कोशिश तो कर रही है अजिस्टमेंट करने की प्रयाज भी कर रही है लेकिन वैवाहिक जीवन बेहतर नहीं हो पा रहा है अगर आप महिला हैं और आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कते हैं तो आप ब्रिहस्पती को बेहतर करिए आपके वैवाहिक जीवन की दिक्कतें दूर हो जाएंगी पहला काम रोड सवेरे जल में हल्दी मिला करके सुर्य भगवान को जल अर्पित करिएगा सुबह और शाम दोनों समय हल्डी की माला से वैसे तो गायत्री मंत्र रोग रुद्राक्ष की माला से जपते हैं लेकिन आप जपिएगा हल्डी की माला से सुबह शाम 108 बार गायत्री मंत्र घर में सात्विक माहौल बनाए रखिएगा और कम से कम सब्ता में एक बार घर के सभी लोगों के साथ मिल करके जोईंटली संयुक्त रूप से पूजा उपासना करियेगा अगर आप ऐसा नियमित रूप से करती हैं तो निश्चित रूप से आपका वैवाहिक जीवन बेहतर होगा जिस किसी महिला के वैवाहिक जीवन में समस्या हो उसको मेरी सीधी सलाह ये है कि वो भगवान शिव की अधिक से अधिक पूजा करे क्योंकि ब्रिहस्पतिग्रा के कंट्रोलर है भगवान शिव तो अगर शिव जी के मंत्रों का अधिक जब किया जाए शिव लिंग पर जल चढ़ाये जाएं नियमित रूप से शिव जी से प्राथना की जाएं शिव पंचाक्षरी स्तोत्र का पाठ किया जाएं तो ऐसा करने से आपका वैवाहिक जीवन अवश्य ही बेहतर होगा अब वक्त हो गया ऐसा क्यों है जानने का प्रवीन जी अक्सर देखा गया है कि महिलाओं ब्रहस्पतिवार का व्रत रखती है तो ऐसा क्यों है कि महिलाओं को ब्रहस्पतिवार का व्रत रखना चाहिए क्या इससे उनको कोई लाब होता है प्रवीन जी जैसा कि हम आज करिक्रम में चर्चा कर रहे हैं कि ब्रहस्पती महिलाओं के जीवन का सबसे मात्वपूर गरा है इसलिए ज्यादा तर लोग महिलाओं की शादी नहीं हो पाती है तो लोग कह देते हैं ब्रहस्पती वार का वरत रखो या महिलाओं के वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ जाती है तो लोग कह देते हैं ब्रहस्पती वार का वरत रखो देखिए ब्रहस्पती वार का वरत रखने से निश्चित रूप से महिलाओं के विवाह होने में और विवाह चलने में सुबिधा होती है लेकिन ये हर महिला के लिए लागू नहीं होता जिन महिलाओं का ब्रिहस्पती नतारात्मक फल दे रहा हो अशुब परिडाम दे रहा हो ऐसी महिलाएं अगर ब्रिहस्पती वार का वरत रखें तो उनका विवाश शीग्र होता है और वैवाहिक जीवन बेहतर होता है अब बात मकर राशी की शनी की ये राशी है मकर राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडी जीन के लिए आज शुब रंग कौन सा है मकर राशी मानसिक चंताएं समाप्त होंगी करियर की इस्थिती में सुधार होगा पारिवारिक माहौल आपका अच्छा होता जाएगा भगवान को अगर पीले फूल अरपित कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना पाएंगे वो शुब रंग आज के लिए होगा गुलाबी अब बात कुम्भ राशी की शनी की ये राशी है कुम्भ राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडी जीन के लिए आज शुब रंग कौन सा है कुम्भ राशी स्वास्थ में सुधार होता दिख रहा है मानसिक चिन्ताएं समाप्त होंगी पूजा उपासना पर थोड़ा सा ध्यान बनाए रखिए खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बनाएंगे वो शुब रंग आपके लिए होगा फिरोजी अब बात मीन राशी की ब्रहस्पती की ये राशी है ब्रहस्पती की इस मीन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडी जी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है मीन राशी करियर का काम आपके बन जाएगा धन संबंधी मुश्किलें आपकी दूर होंगी पारिवारिक अशान्ती समाप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुब रंग आपके लिए होगा पीला अब वक्त हो गया है आपका लकी नंबर के हिसाब से लक जानने का तो पंडी जी आज लकी नंबर एक से लेकर लकी नंबर नौ तक के लोगों के लिए आज क्या है खास बात करते हैं नंबरों के भाग की और बात सबसे पहले नंबर एक की नंबर एक वालों के लिए आज बेवजा की दोड़ भाग रह सकती है आज काम बनते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं नंबर दो आज आपको सिक्षा प्रतियोगिता के मामलों में विशेश सफलता मिलेगी आज का दिन परिडामों के लिए अच्छा है नंबर तीन आज आज आपको करियर के मामले में विशेश सफलता मिलेगी करियर की बाधाएं दूर होंगी नमबर चार आज अपने स्वास्थिका आपको विशेश ध्यान रखना है आज आपकी सेहत विगर सकती है नमबर पाँच धन लाब के अच्छे योग बन रहे हैं धन की प्राप्ती की संभावनाएं दिख रही हैं नमबर छे आपकी तमाम मानसिक चंताएं इस समय समाप्त होंगी मन की स्थिती आपके बेहतर होगी नमबर साथ आज चोड़ चपेट से बचेंगे वाहन सावधानी से चलाना जरूरी रहेगा नमबर आठ करियर की तमाम समस्याएं आज आपकी हल हो जाएंगी तो आज का दिन आपको मुश्किलों से बाहर निकाल देगा नमबर नौ स्थान परिवर्तन के योग आपके लिए बन रहे हैं तो चेंज ऑफ प्लेस के लिए पूरी तरह से तयार हो जाएए अब वक्त है भागे पहर का पड़ी जी आज का भागे पहर कितने वज़े से रहेगा और भागे पहर के दौरान हमें क्या करना चाहिए जी आज भागे पहर का शुब समय है शाम को साथ बच के तीस मिनट से रात के नौ बजे तक इस समय में भगवान कृष्ण को पीले फूल अरपित करें और उनसे प्राथना करें इससे आपकी संतान संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी अब वक्त है आज के उपाय का पड़ी जी अपने दिन को बहतर बनाने के लिए हमें आज क्या उपाय करना चाहिए आज प्रातह काल भगवान कृष्ण को तुलसी दल अरपित करें घर से निकलते समय उसी तुलसी दल को प्रसाद के रूप में ग्रहन करें अगर आज सुबह सुबह या दिन के समय में ऐसा कर लेते हैं तो दिन भर के कारियों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का पड़ी जी आज आपने बड़े विस्तार से ब्रहस्पती का कैसे महिलाओं के जीवन में संबंध होता है कैसे वो अपने विवाहिक जीवन को सुखत बना सकती है आपने बताया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद